विविद दुनिया के सामाज, जातिय और आर्थिक मतभेदों में, शिक्षा सभी के लिए समान और न्याइपूर्ण समाज बनाने के लिए एक समानता प्रदान करती है। फिर भी दुनिया भर के कई बच्चों के लिए शिक्षा एक सपना है। भारत में शिक्षा एक मूल अधिकार है, फिर भी 78 लाख बच्चों में से केवल एक प्रतिशत बच्चे ही विद्याले में है 5 से 19 वर्ष के बीच के 25 प्रतिशत और 75 प्रतिशत युवा बच्चे कभी भी किसी शैक्षडिक संस्थान में नहीं गए शमा करें, हमारे पास आपकी बेटी के लिए विशेश शिक्षा नहीं है यह कई बाधाओं के कारण होता है जैसे की व्यवहारिक, सूचनाक्मक या अगमेता The Missing Millions हर दिन लाखो विकलांग बच्चों के सामने आने वाली समस्याओं को उजागर करने का एक अभियान है और हम इने कैसे दूर करें RPWD अधिनियम 2016 के अनुसार इन बाधाओं को दूर करने और उचित शिक्षा प्रदान करने से यह सुनिश्चित हो सकता है कि विकलांग बच्चे अपनी पूरी क्षमता से प्रारंभिक बच्पन की देखभार और शिक्षा से लेकर कुझे शिक्षा तक पहुँचे सभी शैक्षणिक संस्थानों को गुर्वत्तापूर्ण समावेशी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए विशिष्ट उपाय करने चाहिए योग्य शिक्षक को ट्रेन करे और नौकरी दे सुगमता के लिए उपकरनों साइन लैंडवेश, ब्रेल, व्रिद्धी और संचार के वैकल्पिक तरीको एएसी और अन्य उचित शैक्षणिक उप्यों को बढ़ावा दे शैक्षणिक और सामाजिक विकास करने के लिए सहायता प्रदान करे प्रत्यक छात्र को उनकी विकलामता के अनुसार बड़ी छपाई ओडियो टेप लेक्चर या किताबे बैठने की जगा एकाग्रता वाले उचित स्थान दे पाठिक्रम और परीक्षा व्यवस्था में सुधार करे जैसे छात्र को दूसरी भाषा सीखने से छूट दे स्कूल, कॉलेज और अन्य संस्थानों से वास्तु संबंधी बाधाओं को दूर करे इन कानूनों को लागू करे और इने अपना कर हम पा सकते हैं अधिक जानकारी के लिए हमें 9811980108 पर मिस कॉल दे या ncpedp.org पर जाए